अगर आप BA कर रहे हूं या BA कर चुके हों तो यह वीडियो आपके लिए बहुत important है किकि इस वीडियो में मैं discuss करूँगा BA करने के बाद ऐसे कौन से career option है जो private में है ऐसे कौन से career option है जो government में है और अगर आप study को अपनी continue रखना चाहते हैं करेंट सेनारियों के साब से ऐसे कौन से डोमेन है जिसमें आपकी आपको अपनी पढ़ाई को कॉंटिन्यू रखने चाहिए तो वन बाई वन मैं सारी जिए किलियर करूंगा वीडियो लाश्ट तक देखें और चले ही चलते हैं कम्पूटर स्कीन पर और मैं आपको सारी क्लों जाएं तो मैं मताता दों गया अगर करना चाहते हैं जिस सुझेक्ट है मैं अपने आप आपमें कर सकते हैं और मेस अब इप डेटा साइंस में भी डिप्लोमा ले सकते हैं आज कर बहुत दिमांड़ी डेटा स्की और आप डिश्चनल मार्क्टिंग का पीज च सेर्टिफीकिशन ले सकते हैं बहुत इस भी सेर्टिफीकेशन कर आएं और यह बहुत अच्छा करियर बूम है आज के करेंट सेनारियों के लिए करके और इंसुरेंस इंडिस्ट्री में आप सेटिफिकेशन कर सकते हैं डिवलुबा कर सकते हैं आप अगर ने बीए किया है तो कौन से करियर ऑप्शन्स है तो सबसे पहले में बात करूँ कि अपने अगर क्यों बीए कर रखा है कर रखा है तो आपकी लिए सबसे वेलकम जौब है वह है कॉल सेंटर की आप किसी भी सिटीज में चहलक नौव हो या दिली हो और आम सब को कॉल सेंटर के जौब मिल जाएगी जिसके स्टार्टिंग दस हजार होगी और आप पांची साल बाद आराम से 35 तक पहुंच है आप बैक ऑफिस एक्जेकुटिव ऑफिस असिस्टेंट डटा इंटर ऑपरेटर कम्पीटर ऑपरेटर भी काम कर सकते हो इसमें बस वही होता है कि स्कैनिंग प्रेंडिंग और रिसर्च थोड़ा सा डेटा इंटरी करना तो यह सारा काम होता है और इसमें आपने इंटरो वीडियो वह आप जरूर देखेंगा मैं आपसे रिक्वेश्ट करता हूं और आई बटन पर लिंक भी दे रहा हूं आप लोग वह इंटरो वीडियो जरूर देखिए उससे आपको आइडिया लग जाएगा बैक आफिस के बारे मगर जो लोग इसमें टेस्टेड ह चर्क भात करते हैं कि अगर आप एड़्वांस एक्सल कर लो तो ड्हाант2 पीसमें एक्सल पर लगाने होते हैं और डैट करना है डेटरी करना होता है मेंटियंट के सामने एक डैशॉडर बनाके चार्ट साथ ऑगार तो सब्सेश्में कर सकते हो पर आराम से आप 50 जार तक इसमें पहुंच सकते हो आप बी और करने के बाद आप कोई कोर्स कर लो यह डिप्लोमा कर लो और आप ग्राफिक डिजानिंग कर सकते हो जैसमें आपको लोगो ले आउट एलिश्टेशन बनाना मैगेजिन ना कैटलोग ब्रॉश्र पैकेजिंग तो इस तरह के कराम ग्राफिक डिजाइनिंग में होता है और यह बहुत हाइड पे है और इसकी जो स्टाइन है वह बारा से है और बागी अब साथ तो आपके अंदर अच्छी है तो आप बहुत अच्छा वैसान कर सकते हो इस बहुत ज़्यादा बूम पर है और जिसको अगर अच्छे से कर लें जरने स्टाट करें आपकी स्टाटिंग जो होती 12000 लाग तक भी मार्केटिंग फिल्ड आपको अच्छा दोगे तो आपको सालरी में बहुत ही ज्यादा मिलती है फिर बात करते हैं सेल्स के जिनको कंप्यूटर पर काम करना नहीं पसंद है मलब उनको ज्यादा यह बै स्टाट और आप एक लाग तक जा सकते हैं साथ इसमें इंसेंटिव बढ़ा अच्छा होता है अगर आपने दस लाग के डील क्लोज की आपका दो परसंट भी इसके साफ से पैसा बनता है तो इसके लिए बस आप M.V करते लें अगर कर पाएं तो नहीं कर सकते हैं तो छोड मार्केटिंग का काम होता है और कैसे प्रमोट करना है अपने प्रोटक्त ब्रांड को तो उसके लिए भी सेम आपकर M.V कि हो या कहीं कहीं आपने ट्रेंग मगरे ले रखी हो और आपकी स्टाटिंग से हो जाती फिर आप लाग तक आराम से जा सकते हैं इंसोरेंस जोगे ना उसके साब से आपको इंसेंटी बहुत हैंड से मिलता है तो यह होता है इंसोरेंस एडवाजर में फिर बात करते हैं टीचिंग जॉब की इनको बच्चों से थोड़ा लगाव है और घुलना मिलना पसंद है वो बीए के बाद अपना टीचिंग भी कर सकते हैं व आफ में आपको बॉनस पॉन्ट देता हूं कि जो ए मैंने आपको सारे चाइज है बतागें अशुझी द辉नτι बता अफ मैंने से आरे बतायों की मारफी region गोर्तु बसक्वानी से अब ऑपो कषorit कर सकते हैं में कुछ करना है प्रैक्टिस करने रिविजन करना है और रिसर्च जदा-जदा करने जहां पर आपके डाउट हो और यह मनलब प्लेटफॉर्म है बहुत ही अच्छे हैं थेक ही सारे लेकिन मैंने आपको इसलिए बता है क्योंकि मैंने खोद ये यूज किये हुए तो इनसे प्लेटफ लिए एक त्यक्ते में किसी भी स्ट्रीम से शलिए वाकि पर आपके जो अधक्राट c कोई़ या या कृम या जबशा लिकीन पर मौट Ruby लोग देख सकते हैं कि ल rij एस प्स आथ इसमें एर फोर्स कभी देख सकते हैं आप इंडियर पुलीस कभी आर्मी कभी देख सकते नहीं होता है तो यह प्रिप्टी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन लिंक में देदूंगा आप लोग डाउनलोड कर लें और यहां से सको रिवाइज कर लें तो यह कुछ बहुत आप कमेंट करके बताइए और चलन को प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए मैं ऐसा ही कंटेंट इस पर लाता रहता हूं और बहुत जल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में